तारीख 14 फरवरी और साल 2019 जब मुकश्मीर के राश्रिय राजमार्क से दौपेर करीब सवा 3 बजे 1 CRTF का काफिला जा रहा था इस काफिले में जादा तर बसे थी जिनमें अमारे देश के जवान बैठे थे एक काफिला जब पुल्वामा पहुँचा तभी दूसरी तरफ से एक कार आती है और काफिले के एक बस को टक्कर मार देती है इस कार ने बस में टक्कर मारी उसमें भारी मात्रा में विस्वोट टक रखा था ऐसे में टकर होते ही एक बड़ाव स्पोर्ट हुआ और इसमें अमारे देश के CRPF के 40 जवान शहीद हो गए बीते शुक्रवार को पुलवामा हमले का मास्टर माइंड औरंग जेब आलमगीर बाइक पर हफीजाबाद से डेरा गाजी गुलाम जा रहा था जाते समय स्लामबाद से कुछ बंदूग दारी हमलावरों ने उसे अग्वा कर लिया लेकिन बाद में पता चला कि कुछ काड सवार उसे लेकर वहां से फरार हो गए बतादे बाहवलपूर का औरंग जेब पिछले कुछ समय से हफीजाबाद में छिप कर रहा था औरंग जेब ISI के साथ साजश रचकर अफगान आतंकियों को जमू कश्मीर में गुस्पेट कराने की घटनाओं में लिप्त था पतादे पलवामा हमले का मास्टर माइंड औरंग जेब आतंकी संगठन जेश के लिए पाकिस्तान में फंड जमा करता था और फंड आतंकी वारदातों के लिए कश्मीर भेशता था सूत्रों के मताबिक NIA को आतंकियों के ठिकानों से कुछ जगों के कॉडिनेट और जरूरी दस्तावेज मिले जिनकी जाँ चबी की जा रही है जेश, हिजबुल, अलकायदा और लशकर इन चारों संगटनों ने भारती सेना और अन्य सरकारी उक्रमों को निशाना बनाने के लिए अपने आतंकियों को खांस ट्रेनिंग दी जिसके बाद उन्हें अवे तरीके से भारत भी जा जाता था यह आतंकी कश्मीर के गदरबल, श्रीनगर, पुल्वामा, शेपिया, पंज, भूपवड़ा और बारा मुला जिले में आठ अलग ठिकानों पर कुछ दिन तक छिप कर रहे थे पता दे जहां यह आतंकी रुके थे वो कश्मीर के ही घड़ते सूशना मिलने पर NIA ने इन आतंकी ठिकानों की चापे मारी की और वहां से मिले दस्तावेजों की जाच पड़ताल करना शुरू कर दी तो वही दूसरी और खूफिया एजेंसियों को इंपुट मिला कि पाकिस्तानी आतंकी संगठन लशकरे तेबा, जेशि मौमद, इसबुल मजाहिदीन और अलकायदा 14 परवरी को भारत में फुलवामा हमले की बड़सी पर हमले की साज़िश रच रहे हैं जिसके लिए उन्होंने 20 से जादा हाइब्रीड आतंकी को जमू कश्मीर भेज दिया है, जो कई जिलों में छिप कर बैठे हैं, जिनने पकड़ने के लिए राश्ट्रिय जाच एजेंसिय यानि NIA, PSF और अन्य एजेंसिया मिलकर कश्मीर में सर्च ऑप्रिशन चला रही है साल 2019 में 14 फरवरी को हुई जातंकी घटना ने पूरे देश को जग जोर कर रख दिया था, उस दिन की तपिश हमारा देश आज भी नहीं बूल पाया है, नमस्कार